कांग्रेस ने अपनी लोकसभा प्रत्याशियों की दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में लोकसभा चुनाव के लिए तियालीस सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान है। और देखिए, हमारे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर योगेश शर्मा जी बने हुए हैं, उनसे भी हम जानकारी लेंगे। योगेश जी, आज कांग्रेस ने तियालीस सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। दस सीटें जो राजस्थान की है उनको लेकर भी उम्मीदवारों की जानकारियां सामने आ चुकी है। जरा आप भी जानकारी दीजिए योगेश जी।
देखिए, राजस्थान में कांग्रेस पार्टी ने पहली लिस्ट घोषित कर दी है और सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस पार्टी ने बहुत सोची समझी रणनीति के तहत उम्मीदवारों को उतारा है, जो योग्य है, जिताऊ है, सर्वे में जिनके नाम सबसे टॉप पर थे उनको उतारा गया है। तो हमारे साथ प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष govind singh dotasra जो लगातार दिल्ली में मंथन में जुटे थे। डोटासरा जी, इस लिस्ट को देखकर क्या गए? दस उम्मीदवार हैं जिनमें से तकरीबन सात सीटें ऐसी हैं जिन पर बीजेपी कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला तय हो गया।
देखिए, जिनके बारे में लोकसभा क्षेत्रों में सर्वसम्मति बनी और जो जनता के बीच में रहते हैं और जो सर्वे में जिनका अच्छा नाम आगे आया है, उन सब लोगों को अभी पार्टी आला कमान ने सीईसी ने क्लियर किया है। तो जो नाम क्लियर किए हैं वो बहुत ही मजबूत उम्मीदवार हैं और पार्टी के कार्यकर्ताओं में उनके प्रति भारी उत्साह है और जो हमारा पाँच साल का काम है वो भी अच्छा है और तीन साल का जो भारतीय जनता पार्टी का स्टेट में जो फेलियर है वो भी सबके सामने, और जो दस साल से मोदी जी ने जो वादे किए थे वो एक भी वादा पूरा नहीं किया, उससे भी लोग जो है वो बिल्कुल पूरी तरीके से नाराज़ हैं और वो ये कह रहे हैं कि केवल आप जुमले फेंक करके और सर सत्ता हासिल दोबारा दिल्ली में करना चाहते हो, ये संभव नहीं होगा, क्योंकि दो बार उनको मौका दे दिया और दस साल के बाद में एक भी ऐसा काम नहीं गिना सकते जो इन्होंने कोई किया हो। आप ईआरसीपी का ले लो, चाहे दूसरा यमुना के पानी की बात ले लो, ये सब कागजी कार्रवाई है, कागज भी सामने नहीं आए, केवल लोकसभा में लोगों को बरगलाने के लिए ये बातें आई हैं। इनसे कोई पानी न तो ईआरसीपी से पानी पहले के हिसाब से मिलना है, न सिंचाई का मिलना है, न यमुना का पानी एक लीटर पानी भी नहीं मिलना है।
Rahul Kaswan को लिया, एक बड़ी आपने चुनौतीपूर्ण काम किया राहुल कस्वां को लेकर, फिर टिकट भी दिया। क्या मैसेज पूरे किसान कम्युनिटी के बीच गया, क्या किसान बेल्ट में गया? और ठीक उस दिन जब उसे एक दिन पहले बीजेपी कांग्रेस के प्रमुख जाट नेताओं को शामिल करती है और आपने काउंटर Rahul Kaswan से किया।
देखिए, हमारे दल में जो लोग शामिल हो रहे हैं उनमें और बीजेपी में जो हमारे लोग शामिल हो रहे हैं उसमें बहुत फ़र्क है, आपको समझना पड़ेगा। मैं समझाता हूँ कि बीजेपी हमारे यहाँ जो लोग बाग अभी पदों पे नहीं हैं और जीत नहीं पाए या लड़ नहीं पाए, उनको डरा के, धमका के और लालच दे करके और इस तरीके से ले जा रही है। जबकि जो हमारे दल में आ रहे हैं वो बीजेपी से परेशान होके, उनकी नीतियों से परेशान होकर के वो किसान के बेटे आ रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमारा दम घुट रहा है वहाँ पर और हमने देखा है नज़दीक से कि वो किसान के हितैषी नहीं है, दलित के हितैषी नहीं है, वो तो संविधान को बदलने की बातें करने वाले लोग हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो इच्छा से हमारा दल ज्वाइन करना चाहते हैं और वो डरा के, धमका के और डर दिखा करके हमारे लोगों को जो है वो ले जा रहे हैं। तो बेसिक फ़र्क ये है। और एमपी, सिटिंग एमपी है, जीते हुए हैं। हरियाणा के जो वीरेंद्र सिंह हैं वो भी, विजेंद्र सिंह हैं वो भी सीटिंग एमपी हैं और बहुत बड़े परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ जो Rahul Kaswan आए हैं, चार बार इनके पिताजी एमपी रहे, माँ एमएलए रही, इनके पिताजी एमएलए भी रहे और ये दो बार से एमपी हैं। तो ऐसे लोग वहाँ पर घुटन महसूस कर रहे हैं और ये साफ कह रहे हैं कि वहाँ पर किसान की बात उठाने का कोई मतलब नहीं है, कोई उठाने नहीं दी जा रही है, कोई सुनने वाला नहीं है, तानाशाही है और सब वर्गों को कुचलने का काम हो रहा है, केवल और केवल तानाशाही के अलावा कुछ भी नहीं।
आपने ललित यादव, संजना जाटव जैसे युवा चेहरों को मौका दिया, आपने अनुभवी चेहरे के तौर पर उदयलाल आंजना, ब्रजेंद्र ओला जैसे चेहरों को मैदान में उतारा, वैभव गहलोत को भी आपने टिकट दिया, हरीश मीणा जैसे अनुभवी चेहरे को दिया, एक प्रशासनिक अफसर पेशे से रहे ताराचंद मीणा को भी टिकट दिया। तो एक सोशल इंजीनियरिंग भी यहाँ देखने को मिली। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस की इन तमाम दस टिकटों के अंदर क्या लगता है कितनी मजबूती के साथ रहेगी? पिछला जो इतिहास रहा चुनाव का, कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिली थी।
देखिए, जो पंद्रह सीट बीजेपी की आई उसमें बीजेपी के खुद लोग कह रहे हैं कि भाई दो चार पांच जीतने वाले हैं, और हमारी जो दस सीटें आई हैं उसमें से दस के दस मजबूत है। कौन कितना जीत पाएगा, कैसे जीत पाएंगे वो अलग बात है, लेकिन आप देखिए कि जो लोकप्रियता का पैमाना है, जो जज्बा है, जो लोगों में उनकी स्वीकार्यता है, वो हमारे कैंडिडेट के प्रति ज़्यादा है। और युवाओं में आप ललित यादव को देखिए कि कितने वोटों से वो जीता है और लोगों में उसकी लोकप्रियता है। और वहाँ पर बाहरी को ला करके आप भूपेंद्र यादव जी को, जिन्होंने दस साल तो वो केंद्र में मंत्री रह गए, एक धेले का काम उन्होंने किया नहीं, एक फूटी कोड़ी अलवर के लगाई नहीं और आके कह रहे मैं चुनाव लड़ूंगा, तो वो फेस ही नहीं कर पाएंगे ललित यादव को।
नहीं, प्रदेश कांग्रेस में जिन्होंने मेहनत से काम किया, चाहे गोविंद मेघवाल हो, चाहे ललित हो, चाहे उदयलाल जी को आपने अभी अनुशासन कमेटी का चेहरे बनाया, तो PCC के अंदर जो संगठन का एक संदेश देना था वो भी आपने लिस्ट के जरिए दिया।
इसी नहीं देखिए, बिल्कुल बिल्कुल नहीं देखिए, संगठन तो सर्वोपरि है और संगठन से ही सत्ताएं बनती हैं। तो ये सारे के सारे जितने भी लोग हैं।